आज मैं आप लोग के सामने एक और रेसिपी के साथ हम आए हैं, वो है राम लड्डू। राम लड्डू के लिए मूंग की दाल तो ज़रूरी है तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के मूंग की दाल लिया है और आधी कटोरी मैंने धुली उड़ीद ली है। दोनों चीज़ धुली है और इनको कुछ नहीं करना है, जो कि मैंने वॉश करके दो घंटे के लिए भिगोना है। और ये जो है दिल्ली का जो जानते, जो गए हैं दिल्ली, जो खाए हैं उनको मालूम होगा राम लड्डू क्या है। तो वहाँ पे मैंने भी एक ठेले में खाया था तो मैंने कि क्यों ना आप लोग के संग शेयर करें। चलिए इनको दो घंटे बाद मिलते हैं, दो घंटा भिगो लें। आप देख सकते हैं ये मैं दो घंटे बाद का दिखा रही हूँ कितने अच्छे से फूल गया है, जो हमको पीसने में भी दिक्कतें नहीं आएंगी। बस मुझे इसको कुछ नहीं करना है, थोड़े से तीन से चार हरा मिर्चा डालूँगी और थोड़ा सा अदरक, वो दोनों चीज़ मिलाकर मैं इसको पीसूँगी। ये अपने टेस्ट के ऊपर है, इसलिए मैंने दिखाया नहीं। आप देख सकते हैं ये पीस के मेरा तैयार हो चुका है और मैंने कितना थिकनेस रखा, पानी बहुत कम मात्रा में इस्तेमाल करें। चलिए अब मैं इसको अच्छे से फेंटूंगी, कम से कम दो से तीन मिनट के लिए इसको फेंटूंगी। ये देखिए, ये मेरा फेंट के तैयार है। कम से कम फिर मैं बोलूँगी कम से कम दो से तीन मिनट के लिए ज़रूर। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूँगी, संभल के नमक डालें, ज़्यादा नमक हो जाएगा तो ख़राब हो सकता है, है ना। और इसमें मैं छोटा एक चम्मच मैं बेकिंग सोडा भी डालूँगी, बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर है, सॉरी। और बस इसको मुझे कुछ नहीं करना है, इसे बस फिर से मिलाना है, बस मिलाना है। और मैंने ये सरसों के तेल में मेरा ये फ्राई होगा, मैंने सरसों का तेल पहले ही बैठा दिया गैस पे। चलिए सीधे आप किचन पे चलते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितना तेल लिया है। और चलिए अभी गैस का फ्लेम बिल्कुल बिल्कुल लो में है और आराम से डालें, हाथ को अपने बचाते हुए डालें सारे पकौड़ियाँ। और शायद इसका नाम राम लड्डू इसलिए पड़ा है क्योंकि इसमें प्याज लहसुन नहीं पड़ता होगा। <laughs> मुझे तो मालूम नहीं, पर मैं एक अंदाज़ा लगा रही हूँ कि आखिर राम का नाम क्यों पड़ा है। चलिए इनको सब इसी तरह मुझे फ्राई करना है। सारी पकौड़ियाँ छोड़ के तुरंत ही इसमें चम्मच या कलछुल कुछ भी ना लगाए, थोड़ा सा होने दे, क्योंकि इतने अच्छे से आपने फेंटा है तो ये ऐसे ही अपने आप फ्लोट करने लग जाता है। चलिए एक तरफ हो जाए पहले।
चलिए अब पलट लेते हैं सारे। दोनों तरफ़ गोल्डन ब्राउन होना ज़रूरी है, पर बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन मत कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा बनता है। और सच बताए तो खाने में तो लाजवाब है, इसकी कोई बात ही नहीं है। और गर्मा गर्म खाने की कोशिश कीजिएगा, इसलिए सारी तैयारी पहले कर ले। चलिए, ये मेरा दोनों तरफ़ हो चुका है और चलिए अब इसको सर्व करते हैं। ये रहा आप लोग के लिए राम लड्डू। चलिए इसको चटनी के संग सर्व करते हैं। ये चटनी धनिया पत्ती की चटनी है और मैंने इस चटनी में ऐसा कुछ नहीं मिलाया, हरा मिर्चा और धनिया पत्ती और टमाटर और थोड़ा सा अमचूर पाउडर मिलाया है। नमक तो पड़ेगा ही, नमक के बिना तो कुछ नहीं <laughs> काम होना है ना। एक बार इसी तरह सर्व करके खाए और खिलाए, ज़रूर पसंद आएगा, सबको पसंद आएगा। और ये है ग्रेटेड मूली। और फिर मैं कहूँगी कोशिश कीजिएगा थोड़ा सा गर्मा गर्म सर्व करने का। अब जाड़े का मौसम भी है तो गर्मा गर्म ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, है ना। और मेरी रेसिपी अगर आप सबको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब पे कंजूसी मत कीजिए जी। चलिए मैं फिर मिलूँगी दूसरे रेसिपी के साथ। आज के लिए बाय।
<laughs>